Hello everyone, this is Bharti and welcome back to my channel dream maths. आज हम करने वाले हैं yes solution of system of linear equation का पार्ट फोर, जिसमें हम करेंगे inversion method. Two cross two matrix के इनवर्स से हम कैसे सॉल्यूशंस निकालते हैं ये हम कर चुके हैं लास्ट क्लास में। आज हम करेंगे थ्री क्रॉस थ्री matrix के इनवर्स की हेल्प से हम कैसे इन थ्री इक्वेशन वाले सिस्टम के सॉल्यूशंस निकालेंगे वो आज देखते हैं। बहुत easy, I hope I hope आपको लास्ट क्लास का कंसेप्ट क्लियर है क्योंकि वो यहाँ पर बहुत हेल्प करने वाला है। इस मेथड में जैसे कि आपको पता है थ्री matrices चाहिए, that is A, X and B. ठीक है, ए matrix क्या होती है जिसमें आप क्या लिखते हो, कोफिशिएंट्स लिखते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे two one one, eight one two and five one minus one with the sign. अगर यहाँ पे माइनस जेड है तो माइनस वन लोगे। बी matrix में क्या लेते हैं, जो आपके पास राइट साइड पे कॉन्स्टेंट्स मीन्स पड़े होते हैं उनको बी में लेते हैं, और एक्स में क्या लेते हैं, जो वेरिएबल्स आप ले रहे हो जैसे एक्स वाई जेड उनको लेते हैं आप एक्स में। क्लियर है ये चीज़? तो ये ए बी एंड एक्स। उसके बाद क्या करते हैं आप डिटर्मिनेंट निकालते हैं ए का, आप इसका डिटर्मिनेंट निकाल के देखेंगे। ठीक है, डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, बहुत ईजी है डिटर्मिनेंट निकालना। तो two one one, eight one two, five one minus one, two लिया that will be minus one minus two, minus eight लिया माइनस वन माइनस वन। ये मैं करवा चुकी हूँ डिटर्मिनेंट्स, ये अब आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। पहले आप नाइन्थ चैप्टर जो मैंने matrices कवर किया है उसको अच्छे से देखिए तभी ये क्लियर होगा। और ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार बोल रही हूँ, टेंथ चैप्टर से क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे फाइव लेंगे। अब हम फाइव लिया तो two minus one that will be two minus three minus eight minus two plus five one. तो ये क्या हो जाएगा, minus six plus sixteen plus five. Video को पॉज कर दिया करो और खुद निकाला करो। That will be sixteen minus one fifteen. इसका डिटर्मिनेंट क्या आ चुका है, नॉन जीरो। ठीक है, डिटर्मिनेंट क्या आ चुका है, फिफ्टीन, जो कि नॉन जीरो है। आपको पता है इसका सोल्यूशन कैसे निकलता है, x is equals to A inverse B. आप ए इनवर्स निकालोगे, उसको बी से मल्टीप्लाई करोगे, आपको यहाँ पे एक्स वाई जेड की वैल्यू मिल जाएगी। जब आप इन दोनों matrix को मल्टीप्लाई करते हो ना, आपको नंबर्स मिलते हैं, सपोज थ्री फोर फाइव। ठीक है, सपोज कर रही हूँ, ये आंसर नहीं है, सपोज। तो जो फर्स्ट नंबर है मीन्स एक्स की वैल्यू है, जो सेकंड नंबर है वो वाई की, और जो थर्ड नंबर है जेड की। क्योंकि टू matrices तभी इक्वल होती हैं अगर उनके कोरस्पॉन्डिंग पोजीशन के एलिमेंट्स इक्वल होते हैं। तो एक्स, ये आप ऐसे एक्स वाई जेड की वैल्यू निकाल सकते हो और इन तीनों इक्वेशन में डाल के देखना, सेटिस्फाई करवा के देखना कि आपका आंसर करेक्ट है कि नहीं। कई बार क्या होता है, फर्स्ट इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा होता है, सेकंड को नहीं, तो वो आपका आंसर जो है करेक्ट नहीं होगा। बहुत सारे क्वेश्चन में ऐसा होता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए है क्योंकि इसमें डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आ चुका है, तो ए इनवर्स बी आपको ही मल्टीप्लाई करना और एक्स वाई जेड की वैल्यूज निकालनी है। चलिए आगे, बहुत ईजी है। चलिए next question is show that the following system of equation is consistent और इसका सोल्यूशन निकालिए। सबसे पहले कौन से matrix चाहिए, ए एक्स एंड बी। ठीक है, ए matrix लेते हैं, क्या आएगा, अब ध्यान से देखो, यहाँ पे x है, y है, z है, यहाँ पे भी x y z है, यहाँ पे x मिसिंग है, इसको लिख लो जीरो इंटू एक्स। अगर y मिसिंग है जीरो इंटू वाई, अदरवाइज आप matrix लिखने में मिस्टेक कर जाओगे, ठीक है। सो यहाँ पे आया two one zero minus one two five three minus one minus five. ये बहुत कॉमन मिस्टेक है जो बच्चे करते हैं, ये ऐसे नहीं टू वन फाइव नहीं लिख लेना, पहले देखो x के कोफिशिएंट्स फर्स्ट कॉलम में आएंगे, ठीक है। फिर x क्या होता है, जो इसमें वेरिएबल्स यूज हो रहे हैं that is x y z, और b क्या है, जो राइट साइड पे आपके पास कांस्टेंट है that is b, b is equals to one two three. Clear है ये चीज़। ये आपके पास a आ चुका है, ये आपके पास x है और ये आपके पास b। आगे देखिए, सबसे पहला स्टेप क्या होता है, फिर इसके बाद डिटर्मिनेंट निकालना। निकालते हैं, देखो क्या आएगा, two into minus ten plus five, फिर plus one into minus five plus zero. जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी आपको भी इतना ईजिली डिटर्मिनेंट निकलेगा, आपका भी, आपको भी दिखेंगी टर्म्स कौन सी क्या लेनी है। यहाँ पे plus three five minus zero, it will be two, और ये आपके पास आ जाएगा minus five plus one minus five and plus fifteen. तो देखो माइनस टेन और यहाँ पे minus five plus fifteen means minus ten plus ten, ये आपके पास क्या आएगा जीरो। इट मीन्स यहाँ पे मेरा ए matrix का डिटर्मिनेंट क्या आ चुका है, जीरो। तो ए इनवर्स तो एग्जिस्ट नहीं करता, तो मुझे किसके लिए जाना पड़ेगा अब, एडजॉइंट ए इंटू बी के लिए, कि ये जीरो हो रहा है कि नहीं। अगर इसने इसका कहना मान लिया डिटर्मिनेंट का, मतलब इसके जीरो होने से अगर ये जीरो हो रहा है, मतलब डिटर्मिनेंट जीरो होने से अगर ये जीरो आ जाता है, तो हम कहेंगे इसके पास इन्फाइनाइटली मेनी solution है। बट अगर इसने डिटर्मिनेंट का कहना नहीं माना, हमारे इस डॉन का कहना नहीं माना, तो हम कहेंगे नो solution. चलें आगे, फटाफट से निकालते हैं एडजॉइंट ए इंटू बी। वो काम एडजॉइंट निकालने का माइनस कोफैक्टर्स वो आपके लिए है, मैं एडजॉइंट नहीं डिस्कस करने वाली। video कर दो यहीं पोज, मैं डायरेक्ट आंसर लिख रही हूँ। इसका एडजॉइंट आप निकालना, that will be five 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 ten and five. This is minus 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 and this is minus. आप एडजॉइंट इसका निकाल के देखना प्रॉपरली, ठीक है। अब एडजॉइंट ए इंटू जब बी करूंगी, मीन्स वन टू थ्री से मल्टीप्लाई करूंगी, क्या ये जीरो आ रहा है कि नहीं, आप चेक करें। चलो मैं भी करवा देती हूँ साथ साथ, है ना। एडजॉइंट निकाल के थक चुके होंगे आप लोग। एडजॉइंट ए इंटू बी, देखो मैं इनवर्स निकालने को आप लोगों को बोल रही हूँ, मैं आपको डिटर्मिनेंट्स बोल रही हूँ, क्योंकि आपकी प्रैक्टिस होगी। मैं तो फटाफट निकाल दूंगी शॉर्ट टर्म से या फिर फटाफट आपकी मतलब कैलकुलेशंस करवा के, बट बेनिफिट कब होगा, जब आप खुद कैलकुलेशंस करेंगे। तो जैसे मैंने अब एडजॉइंट बोला है, आपको video यहाँ पोस्ट कर देनी चाहिए, एडजॉइंट खुद से निकालो। नहीं याद आ रहा तो वीडियोज़ को जाके रिवाइज करो, ठीक है। कंसेप्ट ये नहीं एक बार कर लिया तो आपको माइंड में रहेगा, आप उनको रिवाइज करो कि आपको माइंड में आ रहे हैं, वो नहीं आया तो रिवाइज कर लो। पहले आपको अगर टाइम ज़्यादा लगा था, मीन्स फिफ्टीन मिनट्स लगे थे, ट्वेंटी मिनट, अब टेन मिनट्स में समझ आ जाएगा, उतना टाइम नहीं लगेगा जितना लास्ट टाइम लगा था। तो आपको कंसेप्ट को रिवाइज करते रहना है, ठीक है। चलिए फिर इसको मल्टीप्लाई करते हैं, तो हमारे पास आएगा minus five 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 ten and this is again five minus five five. ठीक है, इसको यहाँ पे प्लस था, यहाँ माइनस है, और यहाँ पे हमारे पास आपके पास आ चुका है दैट इज वन टू थ्री, तो लिख देते हैं वन टू थ्री, लो जी लिख देते हैं। ठीक है, मल्टीप्लाई करके देखते हैं, it will be minus five plus twenty minus fifteen, this will be five minus twenty plus fifteen and this is five minus twenty plus fifteen. मैंने सिंपली क्या किया है, मल्टीप्लाई किया matrix को, it will be plus fifteen और minus fifteen zero, this is again zero and this is again zero. तो एडजॉइंट ए बी ने डिटर्मिनेंट ए की बात मान ली है, इसका मतलब इसके पास क्या होंगे, इनफाइनाइटली मेनी solution. क्या हो गए, इनफाइनाइटली मेनी solution. जब आपके पास टू क्रॉस टू के matrix थी, मतलब टू इक्वेशन का सिस्टम था, तो आप बहुत सिंपली एक्स को के ले लेते थे और इक्वेशन में पुट करते थे, वाई मिल जाता था। यहाँ पे ऐसे नहीं करना, यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहली टू इक्वेशंस को कंसीडर कर लो। ठीक है, हमने क्या किया, डिटर्मिनेंट जीरो होने से एडजॉइंट ए बी भी जीरो हो गया। अब उसके बाद इनफाइनाइट सॉल्यूशंस तो हो गए, बट निकालेंगे कैसे वो अब हम देख रहे हैं। टू क्रॉस टू में सीख चुके हैं, सिंपली एक्स को के डालना है, लेकिन थ्री क्रॉस थ्री में कैसे निकालते हैं, अब देखो इसकी फर्स्ट टू इक्वेशंस को कंसीडर कर लो। It will be two x minus y one minus three z, x plus two y is equals to two plus z. Clear है ये चीज़। अब क्या करेंगे, अब ध्यान से देखना, अब मैं क्या करने वाली हूँ, इसको मानूंगी ए matrix, मीन्स ए कैसे मिलेंगे, two one minus one two. अगर आपको क्रैमर्स रूल याद है, मीन्स आपने अच्छे से किया तो आपको क्लियर होगा, हमने डी भी ऐसे निकाला था। ठीक है, एक्स क्या होगा इसमें, एक्स वाई, और यहाँ पे हमारे पास बी क्या होगा, वन माइनस थ्री जेड और टू प्लस जेड। फिर से वही बात, हम यहाँ से वैल्यूज निकालेंगे एक्स वाई की, इस थर्ड इक्वेशन को वो सेटिस्फाई करनी चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है ना, इट मीन्स इसके पास इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस हैं। करें निकालें फिर वैल्यूज। चलिए x is equals to A inverse B से निकलेंगी वैल्यूज। ए क्या आ चुका है मेरे पास, ए है मेरे पास two one minus one two. पहले एडजॉइंट निकाल लेती हूँ मैं, आप video पोस्ट करके फटाफट से एडजॉइंट निकालिए। आप जितनी बार एडजॉइंट, इनवर्स, डिटर्मिनेंट्स निकालेंगे, आपकी एक तो प्रैक्टिस होगी, कैलकुलेशन स्ट्रॉन्ग होंगी, एंड थर्ड थिंग, जितना टाइम आपको पिछली बार लगता था उससे कम टाइम लगना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगी value, this is two and this is one, this is minus one and this is two. ठीक है, तो ए वन टू है, मैं फटाफट से कर रही हूँ दिस एंड इसका transpose two minus one one two इसका एडजॉइंट है। इनवर्स के लिए डिटर्मिनेंट से डिवाइड करना पड़ता है, two two the four plus one five, that will be one by five. ये आपके पास ए इनवर्स आ गया। आप प्रैक्टिस करोगे आपके भी सेकंड्स में इनवर्स निकलेंगे। क्लियर है ये चीज़। क्या निकालना है, A inverse B. A inverse तो आ चुका है, बी से मल्टीप्लाई करेंगे। ए इनवर्स मेरे पास आया है Two minus one one two, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे वन बाय फाइव है और यहाँ पे मेरे पास था one minus three z two plus z, क्योंकि मैंने इन दो इक्वेशन को लिया था जिसमें z को भी as a it will be one by five two into one minus three z plus one into two plus z. Similarly minus one into one minus three z plus two into two plus z. अगर अभी तक आपको matrix मल्टीप्लिकेशन नहीं आती, मैं सच में कह रही हूँ पहले नाइन चैप्टर अच्छे से कीजिए, वो आपका हार्ट एंड कोर है इस चैप्टर का। चलिए आगे चलते हैं फिर। अब क्या आएगा, one by five as it is, two minus six z, ये one by five as it is रहेगा, ठीक है, इसको बाहर रखते हैं। हमने matrix तो मल्टीप्लाई कर दी, ये आएगा plus two plus z, it is minus one plus three z plus four plus two z. Clear है ये चीज़? सो इट विल बी आपके पास क्या बनेगा, देखो two plus two four and that will be minus five z, और यहाँ पे three z plus two z that will be five z and plus three, और बाहर one by five as it is. ये आपके पास आ चुका है ए इनवर्स बी। क्लियर है ये चीज़? ये किसके इक्वल था? ये एक्स के इक्वल था ए इनवर्स बी, है ना। ए इनवर्स बी किसके इक्वल था? एक्स के। मीन्स एक्स वाई की वैल्यू आ चुकी है one by five, four minus five z and five z plus three. Clear है ये चीज़? यहाँ से फिर x की वैल्यू क्या आएगी? पहले हम इसको एक्स वाई की वैल्यू निकालने से पहले वन बाई फाइव अंदर ले जाएं हम, फोर माइनस आएगा five z plus three upon five. पहले मैंने इसलिए उसको बाहर रख रखा था कि मेरे को जब मल्टीप्लाई करूं मुझे नॉमिनेटर ना हैंडल करना पड़े, उसको बाहर रख दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट अब हमारे पास वैल्यू एक्स की क्या आई है, four minus five z upon five, और वाई की वैल्यू क्या आई है, five z plus three upon five. अब इन वैल्यूज़ को हम अपनी थर्ड इक्वेशन में डालेंगे जिसको हमने कुछ भी नहीं लिया है ना, इन दो इक्वेशन से निकालेंगे वैल्यू। अब थर्ड में पुट करेंगे, five y minus five z is equals to three. यहाँ पे तो एक्स है ही नहीं, तो सिर्फ वाई से चेक कर लेते हैं। वाई क्या आया था, five z plus three upon five. देखते हैं कि इससे जब मैं वाई और जेड लेफ्ट हैंड साइड में डाल रही हूँ क्या थ्री आ रहा है मेरे पास, मीन्स ये इसको सेटिस्फाई कर रही है कि नहीं, देख लेते हैं। Minus five z that will be five से फाइव कैंसिल हो गया, ये five z plus three minus five z cancel that is three. तो आपके पास y और z डालने पर राइट हैंड साइड की इक्वल आ रही है, इट मीन्स ये बिल्कुल करेक्ट है। तो आप क्या करोगे इन्फिनाइट solution के लिए, लेट कर लो z को k, तो x क्या बन जाएगा, x क्या था आपके पास, four minus five k upon five बन जाएगा, और y आपके पास बनेगा five k plus three upon five. तो आपके पास आ गया इन्फिनाइट solution. जहां पे भी इन्फिनाइट solution हो वहां पे आपको k मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर है ये चीज़? मैं सम अप कर देती हूँ। डिटर्मिनेंट निकाला, जीरो आया। एडजॉइंट ए इंटू बी निकाला, एडजॉइंट ए बी ने इसका कहना मान लिया, ये भी जीरो आया, तो इन्फिनाइट solution है। अगर इसका कहना नहीं मानता तो हम कहते हैं नो solution, बट इसने अच्छा बच्चा बन के हमारा कहना मान लिया। चलिए फिर आगे चलते हैं। फिर हमने इसके बाद क्या किया, हमने दो इक्वेशंस को कंसीडर किया और यहाँ से ए एक्स बी दोबारा निकाले, z को राइट हैंड साइड ले जाकर z एज अ कॉन्सेंट्रेट करके। तो जो हमारे x और y आए वो z की टर्म्स में आए, वो हमने थर्ड इक्वेशन में डाल के देखे, वो सेटिस्फाई कर रहे थे उस इक्वेशन को। फिर हमने खुद से z को k पुट किया और x y में भी z की प्लेस पे k डाला, हमें अपना सोल्यूशन मिल गया। क्लियर है ये चीज़? बहुत ईजी है, बहुत ईजिली आप कर सकते हो अगर आपको क्लियर है लास्ट क्लास और इस क्लास का समअप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैं आपको सिर्फ इसकी इक्वेशन बता के जा रही हूँ, ये एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है। ठीक है, तो ध्यान से देखो, ये बहुत ईजी है। आप क्या करो, पुट कर दो इसको, वन बाई एक्स को ए, वन बाई वाई को बी और वन बाई जेड को सी, सिंपल। ठीक है, टू बाई एक्स को मैं लिख सकती हूँ two into one by x, है ना, तो two by x two into one by x बन गया टू ए। क्लियर हुई ना ये चीज़? टू बाई एक्स को लिख सकते हैं ना two into one by x, क्योंकि ये भी तो टू बाई एक्स ही बनेगा। तो मैं इस वन बाई एक्स को ए लिख दूं तो मीन्स टू बाई एक्स को लिख सकते हैं ना टू ए। देखो मुझे तो क्वेश्चन सॉल्व करने आते हैं, एक्स वाई जेड ऊपर हो, ये तो डिनोमिनेटर में है, ये तो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। तो मैंने वन बाई एक्स को ए पुट किया, तो अब इक्वेशन बनेगी two a plus three b plus ten z is equals to four, फिर four a minus six b plus five c is equals to one, फिर six a plus nine b minus twenty c is equals to two. ये मेरे पास इक्वेशंस बन गई, किस में बन गई, ए बी सी में। क्लियर है ये चीज़? यहाँ पे सी करना। ठीक है, अब सिंपल वही इक्वेशन ए निकालोगे जहाँ पे आपके पास ए बी सी के कोफिशिएंट्स होंगे। एक्स में क्या आएगा, ए बी सी आएगा, अब एक्स वाई जेड नहीं आएगा, और बी में जो राइट हैंड साइड में लिखा है वो निकालोगे। क्लियर है ये चीज़? ये सारा सोल्व करने पे आपको ए की वैल्यू मिलेगी, बी की वैल्यू मिलेगी, सी की वैल्यू। क्वेश्चन खत्म। नहीं, क्वेश्चन किसमें था, एक्स वाई जेड में, तो आंसर्स भी किसमें होने चाहिए, एक्स वाई जेड में। सपोज ए आपके पास आया है थ्री, ठीक है, सपोज ए थ्री आया, ए क्या था, one by x, means three is equals to one by x, है ना। ए की वैल्यू थ्री आ गई। आपने देखो एक्स वाई जेड डिनोमिनेटर में थे, आपने ए बी सी में कन्वर्ट कर लिया, उस सबको सॉल्व करके, जैसे मैंने आपको x is equals to inverse b सिखाया, वैसे आप ए बी सी निकाल लोगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन नहीं छोड़ना, ए क्या था, one by x, a three आया, ठीक है, तो ये देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो three x is equals to one आया। अब ये थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड, तो एक्स की वैल्यू क्या बन गई, वन बाई थ्री। तो अगर ए थ्री है, एक्स क्या बनेगा, वन बाई थ्री, मीन्स उसका रेसिप्रोकल। सिमिलरली बी फोर आया तो वाई क्या होगा, one by four. Similarly c five आया तो जेड क्या होगा, वन बाई फाइव। क्लियर है ये चीज़? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ट्राई ज़रूर करना, बहुत ईजी भी है और रिपीट भी होता है एग्जाम। ठीक है, I hope you like this video, do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.